नमस्कार दोस्तो आज हम नएा टopik पढ़ेंगे केलेंडर ठीक है तो केलेंडर को देखें आज क्या है कालेंडर तो परीच्य में लिखाै कि कलेंडर के बीच पारसपरिक समंधों को परदर्शित करने काम है कलेंडर का ठीक है कलेंडर से समयंदित प्रस्णों में मुख्यता है किसी निश्ची तिति को पढ़ने वाले दिन का नाम पूछा जाता है और मतलब कोई दिन कौन सा दिन होगा कोई तारीख बताएगा उस तारीख पे कौन सा दिन होगा सोंबार मंगबार तो ऐसे परस जभी से शुरू होने वाले ठीक है, ऐसे परसन किसी अन्य तीथी को अधार मानकर यहनि कोई ओर तारीथ देगा कि उतने तारीक को सोंबार था तो अगर इतने तारीक को क्या होगा ऐसे कोस्तों ठीक है। तीसरा होता है कि दो च创 व्य जर्ट कंश धारल कोई को इस तरह होते हैं जिसमें इंग जने ईत्थiğ में था दोसरा से सब्सकाइ़ करते हो और उसका सभी जरन दिन पता करते हैं तो इस वीडियो में आगे उसको ज़ूर देखेंगे आप इसको jew को पूछा देखे आपका सारा के डौत कि ले हो जाएगे gentle है तो पहला टाइप करें में आज एक जनवरी शन ए पर मानकर जो प्रसशन होते नकिन इसमें यह माना जाता है कि एक जन्वरी सन एक को सोंबार था तो ऐसे प्रस्थनों को निम्न प्रकार्शे हल करते हैं इसमें वर्स का जन्वरी को प्रारम होना और 31 दिसम्बर को अंथ होना माना जाता है तो ऐसे प्रस्थनों में एक इसमें वर्स का एक जन्वरी को प्रारम ह करके दिन का नाम निकालते हैं अब विसम दिन क्या होते हैं अभी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा ठीक है तो जिस तीथी का दिन पूछा जाता है उस तीथी तक विसम दिनों की शंख्या मालूम करके दिन का नाम निकाल लेते हैं इसके लिए हमें वर्स लीप वर लीप वर्ष प्रकादर निные taste मैं 262 या 529 जो 145 तो हैं वाकि चार से भाग नहीं से इसके लिए हमें वर्ष लीप वर्ष सतावदी सतावधी मु स् तता कौन सा महीना कितने दिन का होता है इसका पता होना चाहिए ठीक है तो ये चीज़े आपको नोट रखनी है एक समाने वर्स में 365 दिन होते हैं जबकि लीप वर्स में 365 दिन होते हैं समाने वर्सों में 4 से भाग पूरते लग जाए तो लीप वर्स कहलाता है प्रंतु सताब सताब्दी वर्सों के लिए 400 से पुर्णते वाईत होना जरूरी होता है यानि यह बाद ध्यान अकनिया जो सताब्दी यानि 100 वर्सों वाले होंगे उनमें पहले 400 से भाग देना जरूरी है ठीक है वर्स में 12 महिने होते हैं जिनमें जन्वरी, मार्च, माई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर दुबारा सुनेंगे जन्वरी, मार्च, माई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर तथा दिसंबर इसमें 31 दिन होते हैं ठीक है दो तीन बारा प्रेटिस करेंगे याद डी ठीक है ऐसे आप याद कर सकते हैं जे जनवरी मार्च म मई जे जुलाई ए अगस्त और अक्टूबर और डी दिसम्बर ठीक है तो जे एम एम जे ए ओडी तो इनमें 31 दिन होते हैं ऐसी अपरेल जून सितंबर नवंबर इसमें 30 दिन होते हैं ठीक है और फरवरी में लिखा आप समाणरे वर्स में अगर failing होगा तो 28 दिनों का और और वहbers लीप वर्स वा तो 39 दिनों की खर्वरी होगी कि अब सबान यह उढ़ता है कि समाणर ल लिब वर्स में विसम दिन की तरह निकाला जाय को सर्न वाले कोसें होता है इसमें किसम दिन हमें 310 सेभा दिने पर जो सेष बजता है वही विश्वदिन होता है यानि समाण नें और लीपवर्ष में जितने भी दिन हों गे जैसे 365 या 366 उनको 7 से भाग कर दो तो साथ से भाग देने पर जो भी 6 आएगा जैसे 2 या 3 या 4 शेसफल ना 6 तक आएगा एक से 6 तक में शेसफल आएगा तो इनी को बोलते हैं विसम दिन तो विसम दिनों की संख्या 6 से अधिक नहीं होगी ठीक है संभाण बसका विसम दिन कैसे निकालोगे तो हमने बताया तो संभाण कर नहीं 6 65 दिन होते हैं आदिने आप 10 वर्सों का विश्म दिन कैसे निकालो गए तो पहले तो सौ वर्सों में होते हैं 24 लीप वर्स और 76 होते सम्माने वर्स तो हमने देखा कि जो leap वर्स होते हैं। ईसम्मा दिन की संक्या दो होती है। तो चोबिसलीबवर्स में चोबिसली अड़तालीस हो जाएंगी और समान्य वर्स में जो लीबवर्स विसम साथ से नहीं गोता हैं तो चेतर को एक से गुणा करेंगे तो 24 दुनिय 48, 476, 124 आगया अब दुबारा इसको सब्ता में बदलेंगे तो साथ से भाग देंगे तो 17 सब्ता आ गया है प्लस 5 यानि 5 आपका सेस बच गया है तो जो सेस 5 बचाए तो यही अब 100 वर्सों में विश्णम दिन की संक्या 5 है ठीक है तो 100 वर्सों में विश्णम दि कैसे होगा तो अभी हमने 100 वर्स का तो निकाला ही था विश्णम दिन के 5 होता है तो 200 वर्स के लिए 2 गुन हो जाएगा तो 10 तो 10 को साथ से भाग देंगे तो एक सब्ता पूरा बच गया तीन तो यानि इसमें सेस 3 आया तो अब दो वर्सों में विश्णम दिन 3 हो गया तो तो तीन गुना 100 वर्स का विश्णम दिन तो सो वर्स का विश्णम दिन अभी पांच आये था तो पांट या पंदरा पंदरा कुछ साथ से भाग देंगे तो दो सब्ता और एक दिन बच गया तो जो इसमें एक सेस आया है वही 300 वर्सों का विश्णम दिन है ठीक है तो अभी हमने याद किया कि जो अगर 100 वर्स है तो इसमें विश्णम दिन 5 है 200 वर्स है तो इसमें विश्णम दिन 3 है तो अगर 300 है तो इसमें विश्णम दिन 1 है ठीक ह यह आपको ध्यान रखना है अब बटे में साथ तो यह आपका हो जाएगा आपका 21 बटे साथ नहीं तीन सब्ता पूरा यानि जीरो दिन तो विशम दिन कितना हो गया जीरो हो गया ठीक है इसमें कुछ सेश नहीं बचा अत्या 500 का विशम दिन सूनने होता है तो अब आप करेंगे कि सो का पांच 2703100 का एक और 400 का विशम दिन जीरो होता है क्योंकि 400 लीवादा है अत्य परतेक आने वाले ऐस में सथादी लीवादल मैं तून्ने विसम दिन होंगे ठीक है तो अगर आगे को हो किसम में आता है तो आपकों लीब चार सो का भी ध्यान को अग scripture का ठीना भें नियाखना किसा अब लिखाए कि 31 दिन में विसंदिन केतने होते हैं महिनते मैं 31 से बाद के उसे अगि हो अगर वो तीस दिन अगर हो तो उसमें जो कितना आएगा तीस वृत्य साथ दो विशम आएगा तो 31 दिन के लिए विशम आएगा तीन और 30 के लिए दो तोना त्य के लिया एगा एक ठीक है? 28 के लिए जिप विशम दिन 0 किसी भी समाने वर्स का पर्थम तथा अंतिन दिन समान होता है। समान ंभर्स में एक निची तारीख से उसी दिनों की संक्या 365 होती है यह इब है रहं आठना है। और विशम दिन निगलिखित प्रकार से दिन बोध कराते हैं, यह आपको थोड़ा सा याद रखना है, कि अगर जीरो आपका विशम दिन आया, तो वो रविवार होगा, ठीक है, एक आया तो सोमार, दो आया मंगरवार, तीन आया बुदवार, चार आया गुरुवार, पांच आया शुकरवार, छे आया सनिवार, ठीक है, आप इसको एंगलिख में भी याद कर सकते हैं, मंडे टूजडे से, इसको आप जरू नोट कर लें, ताकि आपको याद रहे कि अगर पांच से इसफ़ल आता है, तो सुकरवार होगा, छे आता है सनिवार, जीरो आता है तक, यानि यह हो गए, 1997 पूर्ण वर्स और एक दिन, सोचो, शुरुवाद से सोचो, एक जनवरी और एक संद, ठीक है, उससे सुरुवाद करोगे, तो आपको पता चलेगा, कि एक जनवरी उनिशन थान थान तक, 1997 तो पूर्ण वर्स हो गया, और एक दिन वो जनवरी का हो जीरो ही आने वाला है, क्योंकि चार सो में भी पढ़ाता है, चार सो में लीपवर जीरो होते हैं, तो सोला सो में यह होगा, अभी बच गया आपका यह तीन सो, ठीक है, यह आपका क्या है, तीन सो, अब थीन सो विसम दिन संख्या अभी पढ़ी थी हमने एक होती है, अब ब विसम दिन कैसेया होगा ठीक है इसकी अंब चेंहां हो तो यह संतानवे है तो इसकांडिन दो इस आपको याद रखना है तो खुल हुआ 3 अब शंतानवे वर्स जोस् María है कि संतानवे में तो π haar 24 हो गए अच्छा वो मैंने गरता दिया तो 97 में जो लीप वर्स हो गए वो हो गए 24 ठीक है और 73 बच गए 6 क्योंकि 73 24 होते हैं 97 अब लीप वर्स में होते हैं 2 विसम तो और 24 दोनी 48 और हो जाएगा 73 और समान वर्स में होते हैं 1 विसम दिन 73 अब दोनों जुड़ जाएगा 121 अब 121 को साज से भाग दो गए तो आपको मिलेगा सत्तरा सब्ता और दो विसम दिन तो 31 दिसंबर 1997 तक तीन विसम दिन हो गए ठीक है तो एक जनवरी सन 1998 तक कुल विसम दिन हो गए एक और बढ़ गया 4 तो वर्तिय पाई चार्ट में जो 4 था वो गुरुवार के लिए इस्तिमाल था तो अथा एक जनवरी 1997 को गुरुवार का दिन होगा यहां पर आपको ध्यानकना है कि जो विसम दिन आएगा जो कि 2 आय था उसमें 31 दिसंबर की तारीक एक और जोड़ोगे तो विसम दिन 3 हो जाएगा अब हमें एक जनवरी को पूछा था तो एक जनवरी के लिए एक दिन और ठीक है अब हम आगे पढ़ते हैं बी टाइप के कोस्तन किसी अन्य तिती को अधार मानकर इसमें हम दिये हुए तिती से पूछे गई तिती तक के दिनों में विसम दिनों की संख्या मालूम कर दिनों का और दिन का नाम निकालते हैं और दिये हुए तिती को जो दिन पढ़ सब्सक्राइब करेंगे और जो दिन बोला है उसमें वह जोड़के उसका दिन पता कर लेंगे ठीक है इस एक्जामपल से आपको किलिए होगा चार जनवारी उन्सुन पिछानवी है तो 4 जनवारी उन्सुन payroll को गुरूभार है तो चार जनवारी 19 dennis Victor Lukka Lina चार जनवारी का विशंदिन कakes प्रिदक हो गया ठीक है तो जनवारी का विशंदिन के से आया ओगा सिड़े देखो जनवरी होते हैं 31 दिनों काremo 31 में 4 जनवरी न पूरा हो गया तो बचा होगा कितना ले कर बच कर लाधा केonnenTalk 27 थाट अब उस 27 को आप सात से भाग दोगा तो 27 तीrzyंग भज इस तो से बिलीप वर्ष correct क्योंकि परवरी 28 दिनों काई होगा, 28 को साथ से भाग करेंगे तो 0, समाने वर्स में फरवरी में 28 दिन होते हैं, मार्च में अब 31 होता है, 31 को दुबारा आप साथ से भाग दोगे, तो बचेगा 3, ठीक है, क्योंकि 31 को जब 4 से भाग दोगे, तो 28 तो हो जाएगा, लेकिन 3 ऐसी अपरेल में 2, मैं में 3, जून में 2, फिर 3-3, 2-3, 2-3, और जनवरी में 20 दिन, क्योंकि जनवरी में वही चार तारीक तक पूचा था, तो 4 और जोड़ देंगे जनवरी का, ठीक है, चार जनवरी तक पूचा था, तो 36 ओगे 20 दिन, अब 36 को साथ से भाग देंगे 5 पल तो गुर्वार में एक जोड़ देंगे तो शुक्करवार तो यानि हमारा अंसर जागा कि शुक्करवार का दिन था ठीक है इसमें दूसरा मेथड भी लिखा है समय बचाने के लिए कि 4 जनवरी 1995 से 4 जनवरी 1996 तक खुल दिनों संक्या है तो पहले इसमें सीधा बच्चे वे दिन गिलनी आए 27, 28, 31, 30, 30 महीने के दिन जोड़ लिया 365 हो गया सास से भाग दिया तो यह हो गया 52 प्लस एक ठीक है यह ज़िए उसकर्णवरी 1 यह ज़िए द्धें जोड़ कि अगला दिन आ जाएगा उसमें पाइचार्ट का यूज नहीं करना अभी ध्यान रकने हैं आप हम थीसा टाइप करेंगें कि 2 या 2 से अधिक विक्टिय द्वहरा दी गई जनकारी के दार पर कोई निश्चित दिन या तीथी को जिएक करना किसी वेक्ति के बारे में निश्चित समय या अंग का सही मान उन वेक्तियों के क Healthन से निकालना होता है इसमें व्रेक्तियों के उवेनिष्ट मान ही, यानि जो कुमन वाला डेट आएगा, या कुमन वाला जो मान आएगा, उसका वही आपका अभिष्ट उत्तर होगा, प्रसंद का उत्तर होगा, सताबदी को याद है एक इसी आदमी का नाम है सताबदी को याद है कि अफनान की जनमतिती 25 मई के बाद लेकिन 30 मई के पूरव है परंतु उसके पिता को याद है कि अफनान का जनमतिती 28 मई के बाद लेकिन 31 मई से पूर यानि पहले है पताओ कि अफनान की जन्मतिति क्या है 28, 29, 30 इन में से कोई नहीं है। हम हल देखेंगे आपको उत्तर समझ मा जाएगा। तो सताबदी के अनुसार अफनान की जन्मतिति 26 से कितना ले लेंगा 29 और उसके पिता के अनुसार 29 से 30 ले लेंगा। कोस्तन में यह कहा थाना कि 28 और 31 के बीच तो 28 99 चैस से दिन बसता है और उसने कहा था सताबदी में 25 30 के एपको सुची स्य। सिर्फ 29 में बता रही है तो अप्शन नमबर दो सही है ठीक है